हेलो, इस वीडियो में आज हम सीखेंगे डेटा टैब के डेटा टूल्स ग्रुप के बारे में। तो इस वीडियो में आज केवल हम यहाँ पे text to column के बारे में सीखेंगे। तो एक्सेल में कभी-कभी हमारा डेटा एक ही कॉलम में टेक्स्ट नंबर की फॉर्म में या नंबर टेक्स्ट की फॉर्म में या केवल टेक्स्ट की फॉर्म में होता है, तो उस डेटा को हम अलग-अलग कॉलम में बांट सकते हैं। इसके लिए हम text to column का यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हमारे पास ये सात शीटें हैं, ये देखो one two three four five six seven. तो यहाँ पे हम text to column को डिटेल में सात एग्जांपल्स के साथ समझेंगे। यहाँ पे ये हमारे पास नेम दिया गया है, इसके बाद यहाँ पे सेमीकोलन है, इसके बाद यहाँ पे नंबर। अगर हम इनको अलग करना चाहते हैं तो ये काम हम text to column के द्वारा कर सकते हैं। तो इसको यहाँ पे अलग करके देखते हैं। तो सबसे पहले इसको हम सेलेक्ट करेंगे, जिसको हमने यहाँ पे text to column कन्वर्ट करना है। तो ये सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पे डेटा टूल्स ग्रुप में जाएंगे और यहाँ पे text to column यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये डायलॉग बॉक्स हमारे पास आ जाएगा। इसमें यहाँ पे दो रेडियो बटन है, एक में यहाँ पे डेलिमिटेड है और एक में दिया गया है फिक्स्ड विड्थ। इनको हम यहाँ पे डिटेल में समझेंगे दोनों को। तो सबसे पहले यहाँ पे डेलिमिटेड इसको यहाँ पे समझते हैं। तो यहाँ पे हमने इसको सिलेक्ट किया। इसके बाद ये प्रीव्यू नीचे शो हो जाएगा कि हमने कैसे डेटा लिखा हुआ है। ये देखो नेम है, इसके बाद सेमीकोलन है, इसके बाद यहाँ पे नंबर है। इसके बाद फिर नेक्स्ट पे क्लिक किया। तो नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये देखो पहले पे ही ये टैब इसको यहाँ पे चेक करके रखेंगे। इसके बाद क्या लगा हुआ है यहाँ पे नेम, ये नेम के बाद यहाँ पे सेमीकोलन है, तो हम यहाँ पे सेमीकोलन इसको चेक करेंगे। अदर्स को इसको बंद करेंगे। अदर्स को बंद करने के बाद ये देखो नीचे प्रीव्यू शो कर रहा है कि ये नेम है ये अलग हो गया है और ये जो नंबर है ये अलग हो गया है। तो इसके बाद हम यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे फिनिश यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे नेम ये अलग हो गए और यहाँ पे ये नंबर अलग हो गए। तो इस तरह text to column के ज़रिए हम यहाँ पे नेम और नंबर्स को अलग कर सकते हैं। इसके बाद हम ये चाहते हैं कि ये जो डेटा है, जैसे नेम है, सेमीकोलन है, यहाँ पे नंबर है, ये डेटा ऐसा का ऐसे ही रहे और ये जो है नेम और ये नंबर ये अलग-अलग कॉलम में आ जाए। तो इसको करने के लिए हम इसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद फिर text to column यहाँ पे जाएंगे। यहाँ पे जाने के बाद डेलिमिटेड इसको यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे।
नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे फिर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे डेस्टिनेशन इसको यहाँ पे डिलीट करेंगे। ये डिलीट किया। डिलीट करने के बाद कहाँ पे इसको करना है डेटा को अलग अलग, तो ये कॉलम सेलेक्ट करेंगे। ये देखो ये कॉलम सेलेक्ट किए, ये दो कॉलम सी और डी सेलेक्ट हो गए। इसके बाद यहाँ पे फिनिश पे क्लिक करेंगे, इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। तो ये देखो यहाँ पे ये डेटा वैसा का वैसा ही रहा और ये जो नेम है और नंबर है ये अलग अलग यहाँ पे होके आ गए। तो ये हमारा फर्स्ट एग्जांपल है। शीट नंबर टू यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये डेटा यहाँ पे दिए गया है जिसमें कि ये नेम लिखे हुए हैं, इसके बाद यहाँ पे कॉमा है, इसके बाद यहाँ पे नंबर है। अब हम इनको अलग करेंगे, ये बीच में कॉमा लगा हुआ है, इनको नेम को और नंबर को अलग करेंगे। तो इसके लिए इसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे text to column यहाँ पे जाएंगे। यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे डेलिमिटेड यहाँ पे इसको सिलेक्ट करेंगे और नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेमीकोलन इसको अनचेक करेंगे और यहाँ पे कॉमा, ये देखो यहाँ पे कॉमा लगा हुआ है तो यहाँ पे कॉमा को इसको चेक करेंगे। चेक करने के बाद इसको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये प्रीव्यू नीचे शो कर रहा है कि ऐसा आएगा ये। इसके बाद फिनिश पे क्लिक करेंगे। फिनिश पे क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे। तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ से कॉमा हट गया और ये नेम अलग कॉलम में आ गए और ये नंबर अलग कॉलम में आ गए। इसके बाद इसको अंडू करते हैं, कंट्रोल जेड, ये क्लिक किया, अंडू किया। अंडू करने के बाद अब इसी डेटा को हम ये चाहते हैं कि ये डेटा ऐसा का ऐसा ही रहे और ये जो नेम है और नंबर है ये अलग अलग कॉलम में आ जाए। तो इसके लिए हम इसको सिलेक्ट करेंगे, ये सिलेक्ट किया। इसके बाद text to column पे जाएंगे, इसके बाद डेलिमिटेड यहाँ पे इसको सिलेक्ट करेंगे, इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद फिर नेक्स्ट पे जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे डेस्टिनेशन यहाँ पे इसको मिटाएंगे, ये मिटाया। कहाँ पे हमने इसको नेम और नंबर को अलग करना है उसको सिलेक्ट करेंगे। तो इसको हमने यहाँ पे सी कॉलम और डी कॉलम में रखना है, तो इन दोनों को सिलेक्ट करेंगे। ये सिलेक्ट किए, सिलेक्ट करने के बाद फिनिश पे क्लिक करेंगे, इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। तो ये देखो ये डेटा वैसा का वैसा ही रहा और ये जो नेम है और ये जो नंबर है ये अलग अलग होके यहाँ पे आ गए। इसके बाद अगला एग्जांपल करेंगे, शीट नंबर थर्ड पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे ये जो नेम लिखा हुआ है इसके बीच में स्पेस दिया हुआ है, तो ये भी हमने यहाँ पे अलग अलग करने हैं। तो इसको करने के लिए हम इसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे text to column पे जाएंगे, इसके बाद डेलिमिटेड यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये कॉमा इसको अनचेक करेंगे और स्पेस इसको चेक करेंगे। ये देखो यहाँ पे स्पेस है, नेम के बीच में स्पेस है, तो इसको चेक किया। चेक करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे फिनिश पे क्लिक करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे। तो ये देखो यहाँ पे नेम जो है अलग अलग होके यहाँ पे आगे लक्की और यहाँ पे कुमार, अमित, यहाँ पे शर्मा, रोहित ठाकुर। तो इस तरह से text to column के जरिए यहाँ पे नेम अलग होके आगे। इसके बाद ये अगला एग्जांपल है जिसमें कि यहाँ पे नेम के बीच में हाइफन लगा हुआ है। ये देखो सभी नेम्स के बीच में हाइफन लगा हुआ है। अगर इसको हम अलग अलग करना चाहते हैं, जैसे ये फर्स्ट नेम है, लास्ट नेम है, इनको अलग करना है, तो इसको अलग करने के लिए हम इनको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद text to column पे जाएंगे। text to column पे जाने के बाद डेलिमिटेड यहाँ पे इसको क्लिक करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसको स्पेस को अनचेक करेंगे और यहाँ पे अदर पे क्लिक करेंगे। और अदर पे हमने क्या करना है, जो यहाँ पे बीच में लगाया हुआ है वही हम यहाँ पे लिखेंगे। तो यहाँ पे बीच में हाइफन लगाया हुआ है तो अदर पे हमने यहाँ पे हाइफन लिखना है। ये देखो हाइफन लगाया। हाइफन लगाने के बाद यहाँ पे हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे फिनिश पे क्लिक करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे। तो ये देखो नेम के बीच से यहाँ से हाइफन अलग हो गया है और ये जो फर्स्ट नेम है और लास्ट नेम है यहाँ पे आ गए। यहाँ पे फाइव पे क्लिक किया, ये डेटा यहाँ पे दिया गया है। तो इस डेटा को हमने अलग अलग करना है। तो इसको अलग करने के लिए हम इसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे text to column पे जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे डेलिमिटेड इसको यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे अदर्स पे हमने क्या लगाना है, यहाँ पे अदर्स पे ये जो हाइफन है ये मिटाया और इसकी जगह यहाँ पे ये जो नेम है, ये देखो नंबर है, नंबर के बाद डॉट है, इसके बाद नेम है, इसके बाद डॉट है, तो यहाँ पे हम डॉट लगाएंगे। ये देखो डॉट ये लगाया। लगाने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे फिनिश पे क्लिक करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे। तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे नंबर आ गए, यहाँ पे नेम आ गए और इसके बाद फिर यहाँ पे नंबर आ गए। इसके बाद फिर अंडू करेंगे, कंट्रोल जेड क्लिक किया, अंडू किया। अंडू करने के बाद ये डेटा भी हमें सेम चाहिए और ये अलग अलग कॉलम में चाहिए फिर, तो इसको करने के लिए हम इसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद text to column पे जाएंगे, यहाँ पे डेलिमिटेड इसको सेलेक्ट करेंगे, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद फिर अदर्स पे यहाँ पे डॉट यहाँ पे लिखा हुआ है, इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे डेस्टिनेशन, तो यहाँ पे हम इसको मिटाएंगे और कहाँ पे हमने इनको अलग करना है, तो यहाँ पे तीन कॉलम बनेंगे, तो तीन कॉलम हमने यहाँ पे सेलेक्ट करने हैं। तो ये देखो तीन कॉलम सी डी ई ये हमने यहाँ पे सिलेक्ट किए। सिलेक्ट करने के बाद फिनिश पे क्लिक करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे। तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये डेटा वैसा का वैसा ही रहा और ये जो नंबर है ये अलग होके आगे, ये देखो डॉट से पहले ये नंबर है, ये यहाँ पे अलग होके आगे, इसके बाद यहाँ पे डॉट के बाद नेम है, ये नेम यहाँ पे अलग होके आगे, इसके बाद यहाँ पे नंबर है, ये नंबर यहाँ पे अलग होके आगे। इसके बाद हम यहाँ पे अगला एग्जांपल करेंगे। तो यहाँ पे शीट सिक्स पे क्लिक किया। सिक्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये डेटा आ जाएगा। तो ये डेटा यहाँ पे दिया गया है, ये देखो यहाँ पे नंबर है, इसके बाद यहाँ पे फॉरवर्ड स्लैश लगाया हुआ है, फिर फॉरवर्ड स्लैश लगाया हुआ है, फिर यहाँ पे नेम लिखा हुआ है, फिर फॉरवर्ड स्लैश लगाया हुआ है एक, इसके बाद यहाँ पे नंबर है, इसके बाद ये नंबर है, ये फॉरवर्ड स्लैश है, फिर अमित, इसके बाद यहाँ पे फॉरवर्ड स्लैश, फिर यहाँ पे नंबर, और यहाँ पे ये देखो एक फॉरवर्ड स्लैश लगा हुआ है और कहीं पे ये दो फॉरवर्ड स्लैश लगे हुए हैं। तो जहाँ पे दो फॉरवर्ड स्लैश हैं वहाँ पे एक कॉलम छोड़ के अगला कॉलम सेलेक्ट करेगा। तो इसको करके देखते हैं। जैसे ये हमने इसको सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे text to column पे गए। text to column पे जाने के बाद यहाँ पे डेलिमिटेड इसको सेलेक्ट किया, इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक किया। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद अदर पे हम यहाँ पे डॉट की जगह फॉरवर्ड स्लैश ये लिखेंगे। ये लिखा, लिखने के बाद हम यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद फिनिश पे क्लिक करेंगे। तो फिनिश पे क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक किया। तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो हमारे पास यहाँ पे डेटा जो है, यहाँ पे नंबर ये आ गया। यहाँ पे हमने लकी के पहले यहाँ पे हमने दो बार फॉरवर्ड स्लैश लगाया था, तो एक यहाँ पे ब्लैंक आया और दूसरे में ये आगे नेम चला गया। रोहित, रोहित के बाद यहाँ पे फॉरवर्ड स्लैश को दो बार लिखा था, तो ये फॉरवर्ड स्लैश एक ब्लैंक आया और आगे नंबर हो गया। फॉरवर्ड स्लैश अगर दो बार लगा दिया हो तो ये जो है डेटा आगे पीछे हो जाता है। तो इसको सेम करने के लिए हम इसको अंडू करते हैं। ये अंडू किया, अंडू करने के बाद फिर इसको सेलेक्ट किया, इसके बाद text to column पे जाएंगे, इसके बाद डेलिमिटेड इसको सेलेक्ट करेंगे, इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अदर पे ये देखो फॉरवर्ड स्लैश लगाया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे ये देखो treat consecutive delimiters as one, यहाँ पे इसको चेक करेंगे। ये देखो चेक किया, जब हम इसको चेक करते हैं तो बीच में ब्लैंक नहीं आता है, ये अरेंज होके डेटा यहाँ पे आ जाता है। तो ये हमने इसको चेक किया। चेक करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे फिर फिनिश पे क्लिक करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे। तो ओके पे क्लिक करने के बाद अब देखो ये जो डेटा है ये यहाँ पे अरेंज होके आ गया। यहाँ पे नंबर आ गए, नंबर के बाद यहाँ पे नेम आ गए, फिर यहाँ पे नंबर आ गए। तो इस तरह से अगर हम डेटा को सही करना चाहते हैं तो हम इस डेटा को सही कर सकते हैं। इसके बाद फिर इसको अंडू करते हैं। ये अंडू किया, अंडू करने के बाद अब हम इसी डेटा को दूसरे एग्जाम्पल के साथ समझेंगे। तो ये डेटा हमने सारा सेलेक्ट किया।
सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे text to column पे जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे ये फर्स्ट यहाँ पे सेलेक्ट था डेलिमिटेड, इसको यहाँ पे सेलेक्ट नहीं करेंगे, अब दूसरे को करेंगे। ये दूसरा रेडियो बटन है, यहाँ पे फिक्स्ड विड्थ, इसको यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। ये सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद हम यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये आ जाएगा। यहाँ पे हम कॉलम की विड्थ को सेट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे वन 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 ये लिखा हुआ है, ये तो हमने यहाँ पे सेट कर दिया। ये देखो यहाँ पे इसको यहाँ पे सेट कर दिया। इसके बाद ये जो नेम है ये आगे पीछे जा रहे हैं। अगर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये कट हो रहा है। ये देखो वन आगे चला गया। इसके बाद यहाँ पे क्लिक किया तो ये अगर हमने कॉलम बना दिए तो ये आगे पीछे हो रहे हैं। यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक किया तो नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद इसके बाद यहाँ पे फिनिश पे क्लिक करेंगे। फिनिश पे क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे। तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे नंबर ये तो यहाँ पे सही आ गए अरेंज होके, लेकिन यहाँ पे ये नेम जो है सही नहीं आए। यहाँ पे ये देखो ये नेम भी यहाँ पे आगे पीछे हो गया है और यहाँ पे ये देखो फॉरवर्ड स्लैश यहाँ पे आ गया है। तो फिक्स्ड विड्थ के द्वारा ये डेटा यहाँ पे सही अरेंज होके नहीं आया। अगर हम डेटा को सही अरेंज करना चाहते हैं, डेटा जो है अरेंज में होना चाहिए। ये देखो इसको करने के लिए हम यहाँ पे शीट सेवन पे क्लिक करेंगे। तो फिक्स्ड विड्थ के लिए हमारे पास ऐसा डेटा होना चाहिए, जैसे ये यहाँ पे डेटा दिया गया है, तो इसको यहाँ पे यूज़ करके देखते हैं। जैसे यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद text to column पे गए। इसके बाद यहाँ पे सेकंड ऑप्शन, यहाँ पे ये सेकंड रेडियो बटन यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो फिक्स्ड विड्थ, इसको यहाँ पे सेलेक्ट किया। इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे हम इसको फिक्स करेंगे। ये जैसे यहाँ पे ये यहाँ से यहाँ तक, ये देखो ये अलग हो गया यहाँ पे। इसके बाद यहाँ पे ये नंबर को अलग किया तो ये नंबर अलग हो गए और इसके बाद यहाँ पे टेक्स्ट है, ये यहाँ पे हमने अलग कर दिए। अलग करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये देखो प्रीव्यू शो कर रहा है, ये अलग अलग यहाँ पे आ गया है। डेस्टिनेशन इसको सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पे क्लिक किया, इसको मिटाया। मिटाने के बाद ये कहाँ पे चाहिए, जैसे डी ई एफ कॉलम पे चाहिए तो यहाँ पे इसको सिलेक्ट करेंगे। ये सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद फिनिश पे क्लिक करेंगे। तो फिनिश पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये डेटा यहाँ से अलग हो गया है। ये देखो एच के एल यहाँ पे अलग हो गया है। इसके बाद ये नंबर यहाँ पे अलग हो गया है और फिर यहाँ पे ये टेक्स्ट है ये यहाँ पे अलग हो गया है। तो इस तरह से हम यहाँ पे फिक्स्ड विड्थ का यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने text to column को डिटेल में समझा। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।